नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर चक्षु और आज आपको बताएंगे एक ऐसी दवा के बारे में जो कि अगर आप अपने घर में रखते हैं तो हर उम्र के अपने फैमिली मेम्बर के लिए इमरजेंसी में इस दवा को आप इस्तेमाल कर सकते हैं और फ़ौरन रिजल्ट्स आपको इमरजेंसी में मिल सकते हैं। ये दवा बहुत ही इंपॉर्टेंट इमरजेंसी मेडिसिन है होम्योपैथी की और श्योर शॉर्ट रिजल्ट्स देने में सक्षम है। तो इस दवा को कैसे इस्तेमाल करना है, इसकी डोसेज क्या होनी चाहिए, बिना डॉक्टरी परामर्श के इससे सही रिजल्ट्स पाने का सही तरीका क्या है, इन सभी बातों को समझने के लिए वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा। बात समझ में आए तो थम्स अप दीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करिए। चलिए जुड़ते हैं और होम्योपैथी की पब्लिक इमेज इंप्रूव करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर ये बेलाडोना है क्या। देखिए, बेलाडोना बेसिकली एक छोटा सा पौधा होता है, उसे हम एट्रोपा बेलाडोना बोलते हैं। इस दवा के जो ये छोटा सा पौधा है, इसकी बहुत डार्क कलर की पत्तियां होती हैं, सुंदर से इसके पर्पलिश कलर के जो है फूल होते हैं। इन फूलों से बनी, इस प्लांट से बनी जो दवा है उसका नाम है बेलाडोना। अब इसी फूलों में एक जो केमिकल पाया जाता है उसे हम बोलते हैं एट्रोपिन। अब ये एट्रोपिन जो है ये जो ब्रेडिकार्डिया की एक बहुत ही अच्छी यानी स्लो पल्स रेट को ठीक करने की एक बहुत ही अच्छी एलोपैथिक यानी मॉडर्न मेडिसिन है। तो अब आप समझ लीजिए कि उतनी ही अच्छी दवा बेलाडोना है होम्योपैथी के अंदर। तो जैसे वो दवा इमरजेंसी में इस्तेमाल करने में सक्षम है, उसी तरह ये दवा इमरजेंसी में बहुत ब्यूटीफुल रिजल्ट देती है। अब सवाल उठता है कि belladonna 30 में आपको किस तरह इस्तेमाल करनी चाहिए और किन किन चीज़ों में रिजल्ट्स देगी, तो इनके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। देखिए, बेलाडोना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंटी इन्फ्लेमेटरी एनाल्जेसिक यानी बुखार को कम करने की दवा, एंटी इन्फ्लेमेटरी मतलब सूजन को कम करने की दवा, इन्फेक्शन को कम करने की दवा और नसों के ऊपर काम करने वाली एक बहुत ही अच्छी और विलक्षण प्रतिभा वाली दवा है। यानी इसके इतने अच्छे रिजल्ट्स हैं कि ये हर तरह की complaints को सॉल्व करने में सक्षम है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन के बारे में। देखिए, आपको किसी भी तरह का इन्फेक्शन होगा शरीर में तो शरीर एंटी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स शो करता है, यानी कहीं पे भी कोई भी इन्फेक्शन हो फ़ौरन सूजन आने लग जाएगी। अब वो इन्फेक्शन कौन कौन से हो सकते हैं? सपोज करिए आपकी आंख में इन्फेक्शन हो गया कंजक्टिवाइटिस, कान में इन्फेक्शन हो गया ओटाइटिस, नाक में इन्फेक्शन हो गया राइनाइटिस, गले में इन्फेक्शन हो गया, अगर टॉन्सिल्स में हो रहा है तो टॉन्सिलाइटिस, गले के पीछे की परत पे हुआ फेरेंजाइटिस, गले में लटके हुए कौए के ऊपर यानी उव्यूला के ऊपर हुआ तो यूवाइटिस। इसी तरह अगर लैरिंग्स में बोलने वाली ग्रंथि में हुआ तो लैरिंजाइटिस, सीने में हो रहा है तो ब्रोंकाइटिस, अगर वेजाइनल एरिया में हो रहा है तो वेजिनाइटिस, अगर आपके एनल एरिया में हो रही है स्वेलिंग, सडन स्वेलिंग है तो वहाँ की भी दवा है। तो लगभग लगभग शरीर में हर तरह की स्वेलिंग जो कि सडन है, इन्फेक्शियस है और बहुत तेज़ी से स्वेलिंग बढ़ गई है, तो उस हर तरह के इन्फेक्शन को कवर करने की एक बहुत ही बढ़िया दवा है बेलाडोना। तो अब आपको समझ में आ गया होगा, बच्चे हैं, बड़े हैं, घर से बाहर निकलेंगे कोई ना कोई इन्फेक्शन होगा, जैसे ही इन्फेक्शन होगा सूजन आएगी और इन्फेक्शन होने के बाद कौन से लक्षण आएंगे, वो जगह लाल हो जाएगी, सूज जाएगी, उसका साइज़ हल्का सा बढ़ जाएगा और वो जो स्वेलिंग होगी वहाँ पर पेन भी होगा, दर्द होगा, साथ में गर्माहट आएगी, हीट होगी और उसे छूने पे जो है पेशेंट को दर्द होगा या उस पार्ट को मूव करने में दर्द होगा। तो इन सभी सिम्टम्स को इकलौती दवा जो बहुत बढ़िया से कवर करती है सडन क्विक रेस्पॉन्स के लिए, वो है बेलाडोना। ठीक, अब अगर आप स्पेसिफिक इन्फेक्शन के बारे में बात करें, सपोज करिए बात करते हैं कंजक्टिवाइटिस के बारे में। अब आपको पता है कंजक्टिवाइटिस बहुत जल्दी होता है, रेड आई हो जाती है। तो कंजक्टिवाइटिस अगर होता है, आंख में इन्फेक्शन होता है, तो कैसी हो जाएगी, आंख लाल हो जाएगी, गर्म हो जाएगी, पानी बहेगा, आंख चलाने में, पलक चलाने में दिक्कत होगी, देखने में दिक्कत हो सकती है, अनकंफर्टेबल सी स्टेट हो जाएगी और बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा होगा। कंजक्टिवाइटिस की ब्यूटीफुल रेमेडी बेलाडोना। इसके बाद टॉन्सिल्स, यानी बच्चों के अंदर कई बार आपने देखा है बहुत जल्दी बच्चों में टॉन्सिल्स हो जाते हैं। तो जो बच्चों में टॉन्सिल्स होंगे तो क्या होगा, दर्द होगा, खाना खटकने में दिक्कत होगा, पानी पीने में दिक्कत होगा, बोलने में दिक्कत होगा, सोते समय खर्राटे भी आ सकते हैं, बच्चा हर समय कंप्लेंट करता रहेगा, रोएगा बहुत ज़्यादा क्योंकि इतना उसको पेन होता है यहाँ पे, हर समय छूने नहीं देगा इसको, और ये एरिया ऐसा लगेगा छूने पर कितना ज़्यादा गर्म है। दवाई क्या है, बेलाडोना। इसी तरह कान में इन्फेक्शन हो गया, कोई कीड़ा चला गया, बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, बच्चे से बर्दाश्त नहीं हो रहा है, खांसी जुकाम बुखार में अक्सर होता है बच्चों के कान में दर्द हो जाता है, इतना सीवियर पेन होता है बच्चे से बर्दाश्त नहीं होता है, फ़ौरन बेलाडोना दीजिए, फ़ौरन रिजल्ट्स पाइए। इसी तरह अगर गले में लैरिंग्स यानी बोलने वाली ग्रंथि में कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे घर की फीमेल्स हैं कभी गुस्से में आ गया, चिल्ला ली किसी के ऊपर, या बच्चों के ऊपर गुस्सा आ गई, चिल्ला दी और चिल्लाने के बाद दर्द शुरू हो गया गले के अंदर और इतना दर्द है कि बोलने में दिक्कत आ रही है, <clears throat> बाप बोल नहीं पा, ये ये जो फीलिंग आ रही है, चोकिंग सेंसेशन आ रहा है, बोल नहीं पा रहे हैं, गला बैठ जा रहा है, दवा इज़ लैरिंजाइटिस की बेलाडोना। एक बात जो आपको समझनी है यहाँ पर वो ये कि जो भी अटैक होगा एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन में जब भी बेलाडोना देनी है तो समझना पड़ेगा सडन अटैक हो, एक्यूट अटैक हो, तेज़ी से बढ़े, सडनली बढ़े, तो दवा श्योर शॉट बेलाडोना है, फ़ौरन देंगे, फ़ौरन आपको रिजल्ट मिलेगा। अब जो अगला यहाँ पर टॉपिक है जिसे हमें कवर करना चाहिए वो है फीवर। बेलाडोना फीवर की एक बहुत ही बढ़िया दवा है और स्पेशली बच्चों के लिए। आपने देखा है अगर बच्चे को कोई इन्फेक्शन नहीं हुआ लेकिन फीवर शुरू हो गया, आपको पता है मौसम चेंज हो रहा है, अब आजकल बारिश का मौसम थोड़ा बहुत होता है तो बारिश के मौसम में अगर एसी चल रहा है, ठंडक हो गई, बच्चे को फीवर आने लग जाएगा और ऐसा लगेगा बच्चा तेज़ी से तप रहा है। छोटे बच्चे खासकर जो कि इन्फेंट्स होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं छः महीने से लेकर और लगभग तीन साल तक के बच्चे अगर हैं घर में आपके और उनको तेज़ी से फीवर आ रहा है, बिल्कुल बदन तप रहा है, आप छू रहे हैं तो आपको डर लग रहा है भाई इतना तेज़ फीवर आ रहा है, मन कर रहा है फटाफट डॉक्टर के पास लेके चले जाएं, लेकिन रात के बारह बज रहे हैं, क्या करेंगे? बेलाडोना दीजिए। जैसे ही बेलाडोना देना शुरू करेंगे पेशेंट के अंदर इंप्रूवमेंट आने लग जाएगा और फीवर डाउन आने लग जाएगा। सिम्टम्स क्या रहेंगे? वही लालपन, गर्माहट, छूने में दर्द, बच्चा छूने की इच्छा नहीं करने देगा, बिल्कुल टच नहीं करने देगा, चिड़चिड़ाएगा बुरी तरह से, बहुत रोएगा।
दवा है बेलाडोना। अब जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जिसमें बेलाडोना यूज़ हो सकती है that is migraine. अगर आपको हेडेक होता है ना, अब माइग्रेन भी भूल जाइए, अगर आपको हेडेक हो रहा है और हेडेक इतना ज़बरदस्त होता है कि बिल्कुल मन करता है ये मेरा सर जो है, फोरहेड जो है फट जाएगा, इतना बुरी तरह से फटे फट रहा है कि कुछ मन नहीं कर रहा, कुछ सुनने की इच्छा नहीं कर रही, नसें तर्रा रही हैं बुरी तरह से, थ्रॉबिंग सेंसेशन यानी मतलब नगाड़े बज रहे हैं बुरी तरह से, एक एक पल्सेशन जो है यानी जो खून की सप्लाई है, एक एक सप्लाई मुझे महसूस हो रही, धड़कन महसूस मैं कर पा रहा हूँ। और सडनली कोई भी तेज़ आवाज़ हो, कोई भी तेज़ रोशनी हो, कोई बोल दे, कोई छू ले, कुछ भी अगर ट्रिगर फैक्टर हो गया तो गुस्सा आने लग जाएगी, दर्द बढ़ जाएगा। वहाँ पर the medicine is belladonna. फ़ौरन इस्तेमाल करिए, फ़ौरन रिजल्ट पाइए। सडन एक्यूट एक्यूट अटैक्स जो होते हैं उनको कवर अप करने की ब्यूटीफुल रेमेडी है बेलाडोना। इसी तरह हमारे घर की जो फीमेल्स होती है ना, कभी ऐसा हो जाता है कि बहुत दिन तक पीरियड्स में नहीं आ रहे हैं, पीरियड्स में प्रॉब्लम हो रही है, सडनली पीरियड आए, बहुत बुरी तरह से आ रहे हैं, टू हैवी, बहुत ज़्यादा हैवी हैं, बहुत ज़्यादा प्रोफ्यूज़ हैं, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, बिल्कुल ब्राइट रेड कलर है और बिल्कुल परेशान, सडन अभी शुरू हुआ है और इतना ज़्यादा हो रहा है कि वो कंट्रोल से बाहर है और दर्द भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है नीचे छूने की इच्छा नहीं कर रही, लेकिन इतना पेन है, अनबियरेबल पेन है। तो ऐसी कंडीशन में भी belladonna is a very good remedy. इसके अलावा अगर आपके घर में किसी बच्चे को फिट्स पड़ गए, कन्वर्जन्स आ गए, ठीक है, तो फिट्स पड़ गए और जब सडनली बिल्कुल बच्चे का शरीर ऐंठने लग जा रहा है, मुंह से झाग से आ जा रहे हैं, बिल्कुल पूरे शरीर उसका जो है ऐठा पड़ा है और उसे दौरे बिल्कुल से बुरी तरह से हिल रहा है बच्चा, अब बच्चा हो चाहे बड़ा हो, इमरजेंसी कंडीशन में जब कन्वर्जन्स होते हैं तो हर कोई डर जाता है। ऐसे में अगर आपके घर में बेलाडोना नाम की दवा रखी है तो फ़ौरन उसकी जीभ पे डालिए, दस दस मिनट पे डालिए, उसे फ़ौरन इंप्रूवमेंट आ जाएगा। तो अब अब सवाल उठता है कि जब ये इतनी अच्छी दवा है, एक्यूट अटैक्स को कंट्रोल करती है, इमरजेंसी मेडिसिन है होम्योपैथी की, तो इसे कैसे इस्तेमाल करें और अगर इमरजेंसी में बिना डॉक्टरी परामर्श के इस्तेमाल करना है तो किन बातों का ध्यान रखें। नंबर वन, देखिए बेलाडोना हमेशा थर्टी पोटेंसी में अपने घर में रखें, सेफर साइड रेमेडी है, सेफर साइड डोसेज है, हमेशा फ़ायदा करेगी। अब अगर कोई रेगुलर कंप्लेंट हो रही है, तो फॉर एग्जांपल टॉन्सिलाइटिस है, आप बेलाडोना देना चाह रहे हैं, दिन में तीन बार के हिसाब से दीजिए, एट मैक्सिमम तीन दिन दे सकते हैं, तीन दिन के बाद डॉक्टर को ज़रूर दिखाना पड़ेगा। इसी तरह कंजक्टिवाइटिस है, तीन दिन दीजिए, तीन दिन के बाद डॉक्टर को ज़रूर दिखाना पड़ेगा। मतलब अगर रेगुलर डोज में देना चाह रहे हैं और कोई भी इमरजेंसी में डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे हैं तो प्लीज़ तीन दिन से ज़्यादा अपने पेशेंट को मत लटकाइए, केवल तीन दिन तक ही इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके बाद दवाइयाँ बदलनी पड़ जाएंगी। अब लेकिन इमरजेंसी में इस्तेमाल करनी है और इमरजेंसी में फटाक से रिजल्ट चाहिए, बहुत परेशान है और क्विक रिजल्ट चाहिए, चाहे वो सर दर्द हो, चाहे वो मेंसेस आ रहे हो, चाहे वो कन्वर्जेंस हो, चाहे वो फीवर हो, चाहे वो किसी तरह का इन्फेक्शन हो जो कि बच्चे को, बड़े को, किसी को भी परेशान कर रहा है, belladonna 30 इस्तेमाल करें। पंद्रह पंद्रह मिनट पे लगातार तीन घंटे तक इस्तेमाल करेंगे तो आपको विद इन थ्री आवर्स इंप्रूवमेंट आ जाएगा। तीन घंटे के बाद इस दवा को बंद कर दीजिए और उसके बाद इसे दिन में तीन बार के हिसाब से आप दे सकते हैं। तो एक्यूट अटैक को कंट्रोल करने के लिए इसकी डोसेज रहेगी पंद्रह पंद्रह मिनट पे आप इसे रिपीट करेंगे। कितनी ड्रॉप्स यूज़ करेंगे जब भी ये बेलाडोना इस्तेमाल करें, कितनी ड्रॉप्स यूज़ करें, केवल पाँच बूंद दवा इस्तेमाल करें और कोशिश करिए एक चम्मच पानी में डाल के इस्तेमाल करें, कभी भी डायरेक्ट बच्चे की जीभ पर ना डालें। अगर बहुत इमरजेंसी है, पानी नहीं दे पा रहे हैं, बच्चा मुंह नहीं खोल पा रहा है, तभी उसकी जीभ पर दो बूंद टपकाएं, दो बूंद में भी वो बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे सकती है। तो ये हो गई बात डोसेज की और पोटेंसी की। तो I hope कि आपको इस वीडियो में समझ में आ गया होगा कि बेलाडोना कितनी अच्छी दवाई है, कितनी बढ़िया इमरजेंसी मेडिसिन है, कितने अच्छे रिजल्ट शो कर सकती है। तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे इस दवा को अपने घर में ज़रूर रखिएगा, इमरजेंसी में इस्तेमाल करिएगा, लेकिन बहत्तर घंटे तक यानी तीन दिन से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। उसके बाद हम डॉक्टर्स के पास मरीज़ को ज़रूर लेके आएँ, दवाइयाँ बदलनी पड़ेंगी और तभी प्रॉपर रिजल्ट्स बच्चे को मिल पाएंगे या बड़ों को मिल पाएंगे। तो I hope तो I hope कि मैंने इस वीडियो में जो बातें आपको बताई हैं आप उससे संतुष्ट होंगे, आपको कुछ सीखने को मिला होगा और आपको समझ में आ गया होगा कि बेलाडोना नाम की जो दवा है ना होम्योपैथी की, वो घर में ज़रूर रखनी चाहिए और इमरजेंसी में फ़ौरन इस्तेमाल करनी चाहिए, क्योंकि श्योर शॉर्ट रेमेडी है और डॉक्टर चक्षु ने बताया है रिजल्ट ज़रूर देगी। तो अगर आप इन सब बातों से संतुष्ट हैं और कुछ समझ में आया है, कुछ सीखे हैं, तो प्लीज़ थम्स अप ज़रूर दीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए थे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। हम चाहते हैं हम आपसे जुड़ें, कुछ नया आपको सिखाएं, लेकिन होम्योपैथी की इमेज को बेहतर करें, लोगों के बीच में होम्योपैथिक चिकित्सा पद्धति को आगे बढ़ाएं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक you.